नमस्कार ATN LIVE में आपका स्वागत है और मैं कैलाश कश्यप फिर बिहार के चुनावी चर्चा में आपके सामने हाजिर हूँ। और हालाँकि अभी बिहार में चुनाव होने में लगभग चार महीने का वक्त है, लेकिन अभी से बिहार की जो राजनीतिक तापमान है वो धीरे-धीरे परवान चढ़ता जा रहा है। और इसी सिलसिले में हम महाराजगंज के पूर्व विधायक डॉक्टर देवरंजन जी से आ, हम बातचीत करेंगे कि इस बार का विधानसभा चुनाव जो है वो कैसा होगा। हर साल तो होता है कि नेता आते हैं और हजारों की भीड़ जुटती है, और लेकिन आज परिस्थिति बदली हुई है। आज कोरोना महामारी ने पूरे विश्व को अपने चपेटे में ले रखा है। सोशल डिस्टेंसिंग की बात होती है, मास्क लगाने की बात कही जाती है, लेकिन अब उस परिस्थिति में क्या आपको लगता है कि जो चुनाव हमारे यहाँ होता है, जो सभाएँ हमारे यहाँ होती है, वो हो पाएँगी? और अगर विधानसभा का चुनाव होगा तो कौन सा मुद्दा वो होगा जो बिहार के लोग उसको तय करेंगे कि ये सरकार आनी चाहिए? तो सबसे पहले डॉक्टर साहब आपका स्वागत है। और अब हम आपसे जानना चाहेंगे कि बिहार विधानसभा की चुनाव की लगभग तैयारी आपके जो गृह मंत्री हैं उन्होंने एक वर्चुअल रैली करके ये जता दिया कि बिहार का चुनाव बिल्कुल समय से होगा। आपको क्या लगता है कि समय से होगा या थोड़ा सा आगे पीछे होगा? जिस तरह से कोरोना के पेशेंट सामने आ रहे हैं, तो क्या ये आगे पीछे हो सकता है या बिल्कुल समय से होगा?
नहीं, मुझे तो यही लगता है कि चुनाव समय से होगा।
समय से होगा। तो सर इस बार मुद्दा क्या होगा? चूँकि पंद्रह साल से नीतीश जी शासन में हैं, आप भी उनके साथ सहभागी हैं, मुद्दा क्या होगा? 2015 में और आज में दोनों में जमीन आसमान का अंतर है। उस समय नीतीश जी आपके खिलाफ थे, आप उनके खिलाफ बोल रहे थे, वो आपके खिलाफ बोल रहे थे, आज वो आपके गोद में बैठे हुए हैं। क्या मुद्दा होगा?
नहीं, चुनाव में मुद्दा तो लोग कई तरह का बनाने का प्रयास करते हैं, लेकिन आ, मेरा मानना है कि इस चुनाव में भी मुद्दा बिहार के विकास की अगली सीढ़ी पर पहुँचने की का मुद्दा होना चाहिए। अभी तक जो विकास होता आया है उससे आगे और बिहार का विकास कैसे हो, इसका आ, इसकी चर्चा होनी चाहिए।
कौन सा विकास लेकर के आप जनता के बीच में जाएँगे? आपकी सरकार ने कौन सा विकास का काम किया है?
आ, मैं सबसे पहले तो यह कहना चाहूँगा कि सड़क के क्षेत्र में, बिजली के क्षेत्र में, खेती के क्षेत्र में, इन सब क्षेत्रों में जो काम हुआ है, लोक कल्याण के क्षेत्र में, लेकिन अब अगले सीढ़ी की तरफ हमें चलने की ज़रूरत है। जैसे शिक्षा में गुणवत्ता का सुधार और दूसरा बेरोजगारी दूर करना, ये दो मुद्दा बिहार में सभी राजनीतिक दलों के द्वारा सामने रखा जाना चाहिए।
तो सर सर पंद्रह साल आपकी सरकार रही, आप भी सत्ता में रहे, पंद्रह साल से तो ये आपने किया नहीं और अब बीसवें साल में आप जाना चाहते हैं, जनता से फिर पाँच साल मांग रहे हैं कि हम आने वाले समय में रोजगार और ये ये काम करेंगे, तो पंद्रह साल आपने क्या किया?
नहीं, देखिए, किसी भी राज्य को प्रगति करने में क्रमवार ढंग से आगे बढ़ना पड़ता है। हम पहले लोगों के खाने पीने की व्यवस्था करते हैं, लोगों के चलने की व्यवस्था करते हैं, यातायात की व्यवस्था करते हैं, बिजली की व्यवस्था करते हैं, लॉ एंड ऑर्डर की व्यवस्था करते हैं, उसके बाद अगले चरण की तरफ बढ़ते हैं। क्रमवार ढंग से ही कहीं विकास होता है, ओवरनाइट डेवलपमेंट कहीं भी नहीं हो सकता है। अब हम इस क्षेत्र में काम करना चाहिए हमें कि गुणवत्ता का सुधार शिक्षा में और रोज़गार का को दिया जाना चाहिए बिहार के युवकों के सामने।
बिहार की शिक्षा के बारे में सबको पता है कि आज जो शिक्षक हैं वो संडे मंडे भी नहीं बता पाते हैं और सब तो दूर की बात है। तो क्या ये यही विकास हुआ है आपकी शिक्षा का? साइकिल बांट दिया, पोशाक बांट दिया और बच्चों के हाथों में कटोरा थमा दिया, क्या इसी को शिक्षा मानते हैं आप?
नहीं, मैंने कहा ही आपको कि शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार की आवश्यकता, तीव्र आवश्यकता है। अभी तक शिक्षा के में मात्रात्मक सुधार हुआ है, क्वांटिटेटिव डेवलपमेंट हुआ है कि अधिक बच्चे स्कूल जा रहे हैं, अधिक स्कूल्स हैं, स्कूल में एडमिशन अधिक हो रहा है, अधिक बच्चों को पोशाक मिल रहा है, साइकिल मिल रहा है।
लेकिन दुर्भाग्य है कि पढ़ाई नहीं हो रही है जी।
वही वही मैं कर रहा हूँ, वही मैं कर रहा हूँ। लेकिन गुणवत्ता में सुधार की आवश्यकता है और गुणवत्ता में सुधार की गुंजाइश है कि अच्छी पढ़ाई हो।
कैसे कै, कैसे कैसे ये सुधार होगा जब आप एक टेस्ट नहीं लेते हैं कि कौन सा हमारा टीचर किस कैटेगरी का है, वो टेस्ट लेंगे तब आपको पता चलेगा। आप तो एकदम मुखिया जी को दे दिया कि मुखिया जी करो, और मुखिया जी ने पैसे लिए और वो जो कुछ नहीं जानता है उसे मास्टर बना दिया, टीचर बना दिया और वो बस पैसा उठा रहा है। सब पैसे कमाने का जरिया बन गया है ये शिक्षा विभाग।
नहीं, अब तो अतीत काल में शिक्षकों की का नियोजन जो हुआ, कैसे हुआ, उस पर मैं टीका टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा, लेकिन मेरा यह मानना ज़रूर है कि शिक्षक की गुणवत्ता का टेस्ट करके ही उनकी बहाली होनी चाहिए।
एक और बड़ा मुद्दा आपके सामने आएगा कि 28 से 30 लाख लोग आने, जो प्रवासी मैं नहीं कहूँगा चूँकि वो अपने घर में वापस आए हैं, अब वो जाना भी नहीं चाहते हैं, क्या ये लोग आपको प्रभावित करेंगे इस चुनाव में?
नहीं, मैंने अपने विधानसभा क्षेत्र में इस मुद्दे को प्रमुखता से उठाया है कि यह बहुत चिंताजनक स्थिति है कि बिहार के युवक, और एक बात मैं और बता दूँ कि इस कोरोना के लॉकडाउन पीरियड के दौरान मुझे सैकड़ों लोगों से बात हुई जो बिहार से बाहर फंसे हुए थे, और उन बातों के आधार पर मैंने जो कंक्लूजन निकाला है वह यह है कि मात्र आठ हज़ार रुपया से लेकर पंद्रह हज़ार रुपये प्रति माह कमाने के लिए बिहार के युवकों को यहाँ से एक हज़ार दो हज़ार किलोमीटर दूर जाना पड़ता है। यह चिंताजनक स्थिति है। इस स्थिति को सुधारने के लिए हर संभव प्रयत्न होना चाहिए कि साधारण रोजगार के लिए बिहार के लोगों को बाहर नहीं जाना पड़े। मैं एक और उदाहरण दूंगा इस संबंध में कि हमारे यहाँ गुजरात का कोई व्यक्ति कमाने नहीं आता, महाराष्ट्र का कोई व्यक्ति कमाने नहीं आता है, लेकिन अगर कोई लाख डेढ़ लाख रुपया कमाने के लिए बिहार से बाहर जाए तो वो तो अच्छी बात है, वो तो शोभनीय बात है, मगर आठ से पंद्रह हज़ार रुपया कमाने के लिए यानी साधारण रोजगार के काम के लिए किसी को बाहर जाना पड़े, इसकी चिंता।
वो तो ठीक है, वो समझ में आता है जी। तो आपने, आपकी सरकार ने तो ये भी साधन उपलब्ध यहाँ पे नहीं करवाए, इस तरह के माहौल नहीं बनाए। सिवान सर कभी चीनी मिल का हब हुआ करता था, ये आपको भी जानकारी है। तीन तीन चीनी मिल हुआ करती थी यहाँ पे। एक चीनी मिल आ, आप ही के जो नीतीश बाबू की सरकार है उनके भेंट चढ़ गई। वो चीनी मिल का एक एक ईंट बिक गया। पचरुखी चीनी मिल की बात कर रहे हैं, दो चीनी मिल बचा हुआ है, वो भी खत्म के बराबर। तो सरकार पंद्रह साल आप तो कह देते हैं कि लालू जी को भाई ये जंगल राज था, तो ये कौन सा राज है? पंद्रह साल आ, लालू जी भी राज किए और पंद्रह साल आप भी किए, एक चीनी मिल, एक कोई मिल नहीं बैठा पाए। ये बिहार वासियों को मलाल है इस बात का, और जनता आपसे जवाब मांगेगी कि क्यों नहीं एक मिल बैठाया गया।
चीनी मिल, पुरानी चीनी मिलों को चालू किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है, इसका तकनीकी उत्तर मेरे पास नहीं है, क्या-क्या प्रॉब्लम है उसमें। लेकिन मैं यह ज़रूर मानूंगा कि इस प्रकार की अर्थव्यवस्था बिहार को विकसित करनी है जिस अर्थव्यवस्था में साधारण रोजगार के लिए जो श्रमिक जिसे कहते हैं वैसे लोगों को बिहार से बाहर न जाना पड़े। आठ से पंद्रह हज़ार रुपये कमाने की योग्यता बिहार के लोगों में है और उसका अवसर यहाँ उन्हें मिलना चाहिए।
सर, एक बड़ा बढ़िया काम आपके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया, 20 लाख करोड़ उन्होंने एक पैकेज दिया कि जो भी लोग रोजगार छोड़ के ये दिल्ली से, मुंबई से ये लोग वापस जो गए हैं, इनको स्वावलंबी बनाने के लिए, इनको अपने पैर पे खड़ा होने के लिए 20 लाख करोड़ बहुत ज़्यादा रकम है, ये दिया गया है। और लेकिन पूरे देश की, हम सिर्फ बिहार की बात नहीं करेंगे, चाहे वो बिहार हो, उत्तर प्रदेश हो, जो भी स्टेट हो, पूरे देश की जो हालात है, जिस तरह से भ्रष्टाचार बिल्कुल पांव पसार के बैठा हुआ है, क्या आपको लगता है कि ये पैसा जरूरतमंदों के हाथ में जा पाएगा?
नहीं, देखिए, वो जो 20 लाख करोड़ रुपए के पैकेज की बात हुई है, वह अर्थव्यवस्था को रफ्तार देने के लिए हुआ है। यानी अर्थव्यवस्था में जो जो लोग शामिल हैं, जैसे छोटे उद्योग धंधे हैं, छोटे व्यापारी हैं, बड़े व्यापारी हैं, इन सभी लोगों को इस आर्थिक संकट से मुकाबला करने के लिए वो सब पैकेज की घोषणा हुई है। जैसे मैं एक उदाहरण देता हूँ, कोई एक फैक्ट्री है, उसमें पचास लोग काम करते हैं, उसे आर्थिक पैकेज दिया गया है ताकि वो पचास लोगों का रोज़गार ख़त्म ना हो, वो डायरेक्ट पब्लिक के पास जाने वाला पैसा नहीं है। लेकिन साथ ही साथ आज आज प्रधानमंत्री जी ने ग्रामीण रोजगार को बढ़ावा देने के लिए पैकेज की घोषणा की है, उसका विस्तार से भी अध्ययन करने की आवश्यकता है, तब हम लोग देखते हैं कि ग्रामीण रोजगार में क्या-क्या किया जाना है।
तो इस बार क्या मुद्दा होगा? आप तो कहते हैं कि भाई नौवीं पास आपकी जो गठबंधन की सरकार है कि नौवीं पास जो तेजस्वी जो विपक्ष के नेता है उस पर कटाक्ष होता है कि क्या नौवीं पास मुख्यमंत्री बनने के लायक है? तो क्या यही नौवीं पास आप ही ने बनाया था, उसे उप मुख्यमंत्री बना दिया था? फिर ये कहने में आपको थोड़ी सी भी गुरेज नहीं होती है? जनता तो सवाल पूछेगी कि इसी नौवीं पास को आप ही ने उप मुख्यमंत्री बनाया था, जनता ने नहीं बनाया था।
नहीं, ये तो जदयू और आरजेडी के गठबंधन ने बनाया था, तो ये सवाल तो वास्तव में जदयू और आरजेडी से पूछा जाना चाहिए था। लेकिन एक बात मैं यहाँ पर स्पष्ट रूप से कहना चाहूँगा कि मैं इस बात का समर्थन नहीं करता हूँ। कोई अगर यह कहता है कि नौवीं पास आदमी क्या करेगा और नौवीं फेल आदमी क्या करेगा, भाई प्रजातंत्र में नौवीं और दसवीं पास की बात नहीं होती है। प्रजातंत्र में उस व्यक्ति का सोच कैसा है, जनता के साथ उसका जुड़ाव कैसा है, जनता के लिए उसके सपने कैसे हैं, वह जनता के लिए क्या करना चाहता है, उसका चरित्र कैसा है, इन सब बातों का मूल्यांकन होना चाहिए। सर्टिफिकेट देखकर किसी का ये फैसला नहीं हो सकता है।
देवरंजन जी, एक सवाल और अहम सवाल है हमारा कि आखिर भारतीय जनता पार्टी दे विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है और बिहार के जो हालात बने हुए हैं, बिहार की जो परिस्थितियां बनी हुई है, भारतीय जनता पार्टी अकेले चुनाव क्यों नहीं लड़ना चाहती, क्यों बैसाखी का सहारा लेना चाहती है?
नहीं, भारतीय जनता पार्टी अकेले भी चुनाव लड़ सकती है और सरकार बना सकती है, परंतु भारत के इतने सारे राज्यों में और इतने सारे राज्यों की अलग-अलग राजनीतिक स्थिति को देखते हुए भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रहित में इस बात को आवश्यक मानती है कि अलग-अलग दलों से भी हमारा गठबंधन रहे, ताकि केंद्र से लेकर राज्य तक एक एक जिसको कहते हैं कि राजनीतिक मेल जोल का वातावरण कायम रहे। इसके लिए भारतीय जनता पार्टी
चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो फिरका प्रस्त क्यों ना हो, कल आपको गाली देने वाला क्यों ना हो, आ, बहुत सी बातें, मतलब कि कोई भी हो, गठबंधन करके हम सत्ता हासिल करना, ये सबसे पहली प्राथमिकता है।
नहीं, भारतीय जनता पार्टी अकेले भी सत्ता हासिल कर सकती है, लेकिन कहीं भी हम भ्रष्टाचार करने वाले लोगों से समझौता नहीं करते हैं, कहीं भी सांप्रदायिक तनाव फैलाने वाले लोगों से हम समझौता नहीं करते हैं।
अब सर अंतिम हमारा सवाल, अंतिम पायदान पे हम लोग आ जाते हैं कि चूँकि आप महाराजगंज से विधायक भी रहे थे, आज पूर्व विधायक हैं, अब वहाँ वो सीट जदयू के कब्जे में है, जदयू आपकी सहयोगी पार्टी है, तो इस परिस्थिति में अगर वो जदयू का सीट है, जदयू का वहाँ अभी सिटिंग विधायक है, तो देवरंजन कहाँ फिट बैठते हैं?
देवरंजन अभी एनडीए में हैं और एनडीए का ही वह सीट है, चाहे जदयू का हो या भाजपा को हो। हमें यह आश्वासन दिया गया है कि आप अपने विधानसभा क्षेत्र में तैयारी कीजिए और एनडीए के उम्मीदवार आप होंगे, ऐसा मुझे पार्टी नेतृत्व ने आश्वासन दिया है। इसी आधार पर मैं काम कर रहा हूँ।
अगर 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 ऐसा, चूँकि राजनीति में सब कुछ संभव है, ये नहीं कहा जा सकता कि नहीं ये नहीं हो सकता है, नीतीश जी आपको छोड़ के जा सकते हैं, नीतीश जी आपको फिर वापस आ सकते हैं, तो राजनीति में सब कुछ संभव है। अगर ऐसा नहीं हुआ, सिटिंग विधायक वहाँ मौजूद हैं, जदयू के पार्टी के वो विधायक हैं, अगर ऐसा नहीं हुआ तो जिस तीव्र गति से देवरंजन अपने क्षेत्र में लोगों के साथ उठ बैठ रहे हैं, जो गतिविधियां दिखाई दे रही हैं, आ, उसको देखते हुए तो फिर क्या सोचा है आपने कि अगर ऐसा नहीं होता है तो क्या देवरंजन शांत बैठेंगे, पार्टी के साथ रहेंगे, या कहीं वो फिर जाएंगे और कहीं से चुनाव लड़ेंगे?
नहीं, देखिए, बिल्कुल स्पष्ट ढंग से मैं इसका उत्तर दूंगा। मैं चुनाव की तैयारी कर रहा हूं, मुझे अपने क्षेत्र की सेवा करनी है। मुझे पूरा विश्वास है कि पार्टी मुझे मौका देगी। और आप जो काल्पनिक सवाल एक पूछ रहे हैं, हो सकता है वैसी परिस्थिति आएगी तो हम लोग फिर विचार करेंगे, अपने समर्थकों कार्यकर्ताओं से विचार करेंगे।
पिछले दिनों आप, आपके यहाँ एक कांग्रेस के बड़े लीडर आए हुए थे, तो ये भी चर्चा है कि देवरंजन कांग्रेस को भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्या ये कितनी सच्चाई है?
नहीं, ये बिल्कुल सच नहीं है। आ, मैं एक सामाजिक व्यक्ति हूँ और मेरे प्रतिष्ठान व्यापारिक प्रतिष्ठान हैं, तो वहाँ कई तरह के लोग आते जाते हैं। व्यक्तिगत संबंध सबसे मधुर है, लेकिन इसका कोई राजनीतिक अर्थ नहीं निकाला जाना चाहिए।
चलिए, आपने देखा कि डॉक्टर देवरंजन जी से आ, कई मुद्दों पे जो बिहार चुनाव से जुड़े हुए मुद्दे हैं आ, उस पे बात हुई है। चूँकि अभी एक लंबा समय है, चार महीने का वक्त है चुनाव होने में, और ये शुरुआती दौर में हम चर्चा कर रहे हैं कि क्या अगर महाराजगंज सीट में वो पेच फंसा हुआ है कि वो जदयू का सीट है, वहाँ पे जदयू का सिटिंग विधायक है और देवरंजन देवरंजन जी की जो राजनीतिक गतिविधि है वो काफ़ी सक्रिय है। ये लोग सोचने पे मजबूर हो जाते हैं कि क्या देवरंजन चुनाव लड़ना चाहते हैं। तो इन्हीं सब बातों को लेकर के हम आज उनके साथ बैठे हुए थे और बड़े सलीके से उन्होंने अपनी बातों को भी रखा है। लेकिन जैसे जैसे समय बीतेगा, जैसे जैसे समय बीतेगा और जो राजनीतिक धुंध जो है वो धीरे धीरे छटेगी, जैसे जैसे चुनाव नज़दीक आएगा, सीट बंटवारे की बात आएगी। अभी तो सीट बंटवारे का ही मामला है कि कितने सीटों पे जदयू लड़ेगी, कितने पे बीजेपी लड़ेगी, कितने पे एलजेपी लड़ेगी। तो ये सब जैसे जैसे ये परिस्थितियाँ साफ होगी तो वैसे ही उसी के बाद राजनेताओं की जो फहरिस्त है वो काफ़ी लंबी है, तो उनका भी वो क्लियर हो दिखाई देगा, रास्ता दिखाई देगा कि कौन सा व्यक्ति महाराजगंज का विधायक बनेगा, कौन सा व्यक्ति महाराजगंज के जो एनडीए प्रत्याशी बनेगा। तो ये तो थोड़ा हमें इंतज़ार करना होगा और जैसे जैसे जो परिस्थितियाँ बनेंगी, जो गतिविधि तेज होगी, वो हम लगातार आपको अपने चैनल के माध्यम से दिखाने का प्रयास करेंगे। और हमारी शुभकामनाएं हैं, चूँकि देवरंजन एक बार वहाँ के विधायक रह चुके हैं और अच्छा अच्छी उन्होंने अपनी वहाँ पे पहचान बनाई है और उसी का नतीजा है कि आज वहाँ के लोग इन्हें चाहते भी हैं। तो अब देखना है कि पार्टी एनडीए क्या इस बार देवरंजन को महाराजगंज से टिकट देता है, ये तो अब आने वाला वक्त बताएगा। और इसी के साथ हम कैमरामैन आशीष के साथ कैलाश कश्यप, ATN LIVE, Siwan.
गर्मी की होगी अब छुट्टी, घर बैठे मंगाए कूलर, पंखा और घरेलू वायरिंग के सामान फ्री होम डिलीवरी के साथ। हेवल्स, एंकर, फिलिप्स और क्रॉम्पटन के एकमात्र अधिकृत विक्रेता Manish Infocom and mobile, Makhdum Sarai Mod, Siwan. Mobile number nine nine three four zero one nine two eight six.